नमस्कार, कैसे हैं आप? तो आज मैं एक नया नॉवल शुरू कर रही हूँ जिसका नाम है chakar gatha और जिसे लिखा है bimal Mitra ने। bimal Mitra के नाम से तो आप सब परिचित ही होंगे। बहुत ज़्यादा उन्होंने हिंदी और बांग्ला उनकी अपनी लैंग्वेज है तो उसमें उन्होंने बहुत लिखा। उनकी फ़िल्म जिसमें मीना कुमारी थी, उनके द्वारा लिखी हुई कहानी पर ही बनी थी साहिब बीबी गुलाम, जो बहुत फेमस हुई, जिसे फिल्म फेयर अवार्ड मिला। इसके अलावा दूरदर्शन में एक सीरियल आता था बहुत पहले, चा वो नहीं क्या नाम था, मुजरिम हाजिर है, वो भी इन्होंने ही लिखा था। और इसके अलावा बहुत सारी कहानियाँ, नॉवेल्स इन्होंने लिखे हैं, बहुत ही बढ़िया लिखते हैं, उम्दा। और ये कहानी तो बहुत ही अच्छी है, जब आप सुनेंगे ना कैसे इसमें ट्विस्ट है ना, आप हैरान हो जाएंगे लास्ट तक पहुँचते पहुँचते। ज़मींदार की कहानी है पर बहुत बढ़िया है। और जो मेरे पास किताब है वो 1974 की किताब है और इसका मूल्य है आठ रुपये। तो मेरे <laughs> कैसा अजीब सा सा लगता है ना अब आजकल सोचना, आठ रुपये की किताब। बहुत पुरानी पड़ी हुई थी ये किताब, शायद मम्मी की होगी, किसकी होगी। आ, हमारे घर में पढ़ते बहुत थे लोग, तो पड़ी हुई है पुरानी किताब। पूरे पीले पेजेस हैं, बिल्कुल रद्दी हुआ हुआ, पर अच्छा लग रहा है इसमें से भी पढ़ना। तो शुरू करते हैं नॉवल bimal Mitra का लिखा हुआ chakar gatha, जिसे बांग्ला से हिंदी में अनुवाद किया है पुष्पा देवड़ा ने। मोहल्ले के लड़के हैं हम सब। हमारे मोहल्ले के सभी लोग हम लोगों की ही तरह मध्यम वर्गीय हैं। सुना है कि पहले ऐसा नहीं था। ये भी सुना है कि उन दिनों शायद ये स्थान खुला मैदान था। अब तो चारों तरफ मकान बन गए हैं, पर पहले इस जगह सिर्फ वही एक मकान था। किसी ज़माने में संसार सेन नामक एक व्यक्ति ने खुली जगह में रहने का सुख भोगने के लिए यहाँ काफ़ी बड़ी जगह लेकर ये मकान बनाया था। उन्हीं के वंशज हैं ये। पहले सिर्फ उसी एक घर में दुर्गा पूजा हुआ करती थी। पूजा के दिनों में देवी प्रतिमा देखने के लिए हम लोग उस मकान के भीतर जाया करते थे। बड़े लोगों का मकान था, सच में ही बड़े लोगों का मकान था। ये बात आज भी मकान का आकार प्रकार देखकर महसूस की जा सकती है। सामने बहुत ही बड़ा गेट है। उन दिनों इस गेट पर दरबान पहला पहरा दिया करता था। शाम के वक्त सेन बाबू लोग चुन्नट वाली किनारे की सफ़ेद झकझक धोती और कुर्ते में सजे संवरे, तिरछी मांग निकाले, घोड़ा गाड़ी में बैठकर हवाखोरी के लिए जाया करते। उन दिनों मकान में घुसने में हमें बहुत डर लगता था। शुरू शुरू में जब हम लोग यहाँ रहने आए थे तब भी हम यही जानते थे कि ये ये लोग बड़े आदमी हैं। उनमें और हम में ज़मीन आसमान का अंतर है। उनका समाज हमसे अलग है। उस मकान में दरबान, नौकर चाकर, मुनीम, गुमाश्ते किसी भी वस्तु की कमी नहीं थी। इसकी कुछ कुछ झलक दुर्गा पूजा के वक्त हमें मिलती थी। कारीगरी का काम की हुई दीवारें थीं। मकान के सामने बाग था। बाग में हंस, मोर, काकातुआ, तरह तरह के पक्षी थे। कहने का तात्पर्य है, बड़े लोगों के घर में जो कुछ भी होना चाहिए वो सब था उनके यहाँ।
उसके बाद धीरे धीरे उस मकान का स्वरूप मलान होता गया। ज्यों ज्यों दिन गुजरते गए, मकान अधिकाधिक पुराना नजर आने लगा। दीवारों पर अब रंग भी नहीं किया जाता था। घोड़ा मर जाने पर दूसरा घोड़ा भी नहीं खरीदा गया। नौकर चाकरों के कपड़े भी अब मैले ही रहने लगे थे। दूसरी ओर अगल बगल के मकान अधिकाधिक ऊंचे होते जा रहे थे। रंग बिरंगे बहुत से मकान, जिनकी खिड़कियों में रंगीन पर्दे झूलते, कमरों के अंदर से रेडियो की आवाज़ें आती रहती, गैरेजों में नई मोटरें आती और भी तरह तरह की बातें। ठीक उन्हीं दिनों एक कांड हुआ। कांड के एक दिन पहले हमने देखा था कि सैन परिवार के बड़े बाबू सदा की तरह सजे संवरे घोड़ा गाड़ी पर चढ़कर कहीं गए थे। उनके जाने के बाद टूटे हुए गेट को दरबान भूषण सिंह ने बंद कर दिया था। उसके बाद रात हुई। सेन बिल्डिंग के हर कमरे में सदा की तरह रोशनी भी हुई और फिर आधी रात के समय हमेशा की तरह पूरा मकान खामोश भी हो गया। जिस प्रकार और दिनों अंधेरों में डूबा यह मकान साए साए करता सा लगता था, उस दिन भी उसी प्रकार मानो निर्जीव निष्प्राण सा खड़ा मकान उसासे से भर रहा था। पर सुबह नींद टूटते ही सभी दंग रह गए। मकान के सामने पुलिस थी। लाल पगड़ी वाले तीन चार सिपाही और दरोगा को देखकर मकान के सामने भीड़ खड़े इकट्ठी हो गई। क्या हुआ महाशय? हाँ भाई, क्या हुआ? एक ने कहा, मिस्टर, क्या नफरा नामक कोई व्यक्ति रहता है इस मकान में? नफरा नहीं मिस्टर, उसका नाम नफर है। हाँ हाँ, एक ही बात है, चाहे चावल भाजा को या मुड़ी, शायद उसी पट्टे ने चोरी वोरी की होगी। अरे चोरी नहीं, डकैती कहो, डकैती। डकैती हुए बिना इतनी पुलिस थोड़ी ही आती। नहीं जनाब, मैंने तो सुना है किसी ने फांसी वांसी लगा ली है। एकाएक देखा कि गुलमोहर अली घोड़ा गाड़ी हाँकता हुआ इधर ही चला आ रहा है। सभी ने रास्ता छोड़ दिया। गाड़ी में बड़े सेन बाबू बैठे थे, साथ में जगतारण बाबू भी थे। और गाड़ी की छत पर गाड़ी की छत पर गुलमोहर अली के बगल में पांच पाँव नीचे लटकाए बैठा है नफर। वाह, आज उसने भी चुन्नट की किनारी वाली धोती और सफ़ेद झकाझक कुर्ता पहनकर तिरछी मांग निकाली है। और और लेकिन सुनिए, पुलिस के बारे में मैं जो कह रहा था ना, वो सब बातें बाद में बताऊंगा। पहले नफर संकीर्तन यानी chakar gatha सुनिए। एक सुबह करीब ग्यारह बजे सेन परिवार के श्री सुवर्ण सेन अंगड़ाई लेते हुए नींद से जागे। जो ही उनकी आंखें खुली, उनका खास सेवक पांचू एक हाथ में बोतल और दूसरे हाथ में सिगरेट का पैकेट लिए हाजिर हुआ। सुवर्ण बाबू ने हाथ बढ़ाते हुए कहा, क्यों रे पांचू, आजकल नफर कहाँ रहता है? अब तो दिखाई नहीं पड़ता कभी। मरवर गया है क्या?
जी, मैं अभी बुलाता हूँ उसे, पांचू ने जवाब दिया। खास सेवक पांचू तौलिए को कंधे पर संभालता सा दौड़ा। नफर की पुकार हुई है आज। इस समय बात करने की भी फुर्सत नहीं है उसे। बाहर घुमावदार सीढ़ियाँ हैं। सीढ़ी के ठीक नीचे मर्दान खाना है। खास सेवक उसी सीढ़ी से आता जाता है। वह सीढ़ी अपवित्र मानी जाती है। निषिद्ध चीज़ें इसी सीढ़ी के द्वारा ले जाई और लाई जाती हैं। जनान खाने की सीढ़ी रोज़ गंगा जल से धोई पोछी जाती है। उसी सीढ़ी से मांझी का पूरा का नवैद पूजा का नवैद ले जाया जाता है। बहू जी के इष्ट देव की पूजा के लिए पुरोहित जी आते जाते हैं और भी बहुत सी चीज़ें जाती हैं। नारायण शिला ले जाई जाती है, भगवान का प्रसाद जाता है, लेकिन सुवर्ण बाबू के लिए फाउल करी बोतल ये सब बाहर वाली सीढ़ी से आता है। ये नियम शायद संसार सिंह के समय से ही चला आ रहा है। इतने दिनों बाद भी इस विषय पर किसी ने भी अपना दिमाग नहीं खपाया कि ऐसा क्यों हो रहा है। सब उसी प्रकार चला आ रहा है। मर्दान खाने के बाहर ही पांचों की भेंट हरी जमादार से हुई, लेकिन पांचों को उस वक्त बात करने की फुर्सत कहाँ। कंधे पर पड़ा तौलिया संभालते हुए बोला, मुझे इस वक्त फुर्सत नहीं है भाई, बड़े बाबू ने नफर को बुलाया है। नफर को बुलाया है? हरी जमादार झाड़ू लिए मर्दान खाने का आंगन बुहारने जा रहा था। पांचू की बात सुनकर अचरज भरे स्वर में बोला, नफर को बुलाया है? हरी जमादार के बहू बेटे मकान के पिछवाड़े वाले बगीचे के ही एक कोने में रहते हैं। अस्तबल पार करने के बाद घोड़ों की लीद के ढेर एवं सड़े पानी की गड़ई के पास उसकी कोठरी है। हरी अपनी कोठरी में गया और धुली हुई फतोई गले में डाल ली। फतुई पहनते देख पत्नी ने पूछा, धुली फतुई पहनकर कहाँ चले? पर इस वक्त हरी जमादार को बात करने की फुर्सत नहीं थी। उसने सिर्फ इतना ही कहा, नफर की पुकार हुई है आज, मैं तो चला। <clears throat> फूलमणि बर्तन मांज रही थी, ढेर सारे झूठे बर्तन। फूलमणि बाहर वाले बर्तन यानी कि फाउल, कटलेट और अंडे बनाए हुए बर्तन मांजा करती थी। इन बर्तनों को मांज कर फूलमणि बाहर ही रख देगी, क्योंकि ये बर्तन जनान खाने की किसी वस्तु से भी स्पर्श नहीं होने चाहिए। फूलमणि जनान खाने की सिंधु को भी नहीं छू सकती थी। सिंधु जनान खाने में मांझी के झूठे बर्तन मांजने वाली है। बाहर वाली फूलमणि को अंदर वाली सिंधु अक्सर कहती है, अरे छूना नहीं मुझे, हटकर खड़ी हो, देख देख आखिर छूकर ही मानेगी क्या? और फूलमणि कहती, मैंने कोरी साड़ी पहन रखी है, छू भी जाए तो क्या है, बर्तन का काम खत्म करके इस कोरी साड़ी पहन कर आई हूँ, देख। बस बस रहने दे, देखी तेरी कोरी साड़ी, तेरी जात पात भी है कुछ। इस मकान में यानी संसार सिंह की इस आदिम गृहस्थी में भीतर बाहर बहुत सी छूत अछूत जीव वास करते हैं। उनका जीवन इतिहास किसी को भी मालूम नहीं है। सिर्फ बाहर के बर्तन ही नहीं, बाहर के मनुष्य भी भीतर नहीं जा पाते। बाहर दरवाजे पर ही खड़ी होकर फूलमणि आवाज़ लगाती है, अरे ओ सिंधु, हाथ में थोड़ा तेल तो डाल।
इस दरवाजे के उस पार जाने का उसे ना तो अधिकार ही है और ना साहस ही। इस पार यानी बाहर की तरफ के भीगे कपड़ों के छींटे तक भीतर नहीं पड़ सकते। बाहर की ओर बनी मछली का टुकड़ा अगर कौआ भीतर आंगन में डाल दे तो भीतर का आंगन अशुद्ध हो जाता है। तब बड़े बड़े कलशों में आंगन धोने के लिए गंगाजल मंगवाया जाता है। कलश के कलश गंगाजल आंगन में उंडेल दिया जाता है। मांझी ऊपर बरामदे में खड़ी आदेश देती रहती हैं, सिंधु उधर से जगह सूखी ही पड़ी है, उधर पानी डालो। पर आज फूलमणि सिंधु को देखकर ही बोली, तुमने सुना सिंधु, बड़े बाबू ने शायद नफर को बुलवाया है। किसने कहा? किससे सुना तुमने? साथ ही सिंधु के चेहरे का भाव भी एकाएक बदल गया। अरे जमादार के मुंह से सुना है। और जमादार से किसने कहा? किसने कहा ये कोई नहीं जानता। बात कहाँ से आरंभ हुई, सबसे पहले किसने सुनी, ये कोई नहीं जानता। लेकिन पूरे मकान में हलचल मच गई है इस खबर से। एक कान से दूसरे कान में होते हुए पूरे मकान में ही फैल गई। हाँ री, क्या बड़े बाबू ने सच में ही नफर को बुलवाया है? अरे भाई, बड़े बाबू तो अभी तो सोकर भी नहीं उठे होंगे। गुलमोहर अली असबर में चितपड़ा सो रहा था। बड़े बाबू के पिताजी के ज़माने से उसका इस घर में काफ़ी मान होता आया है। नियुक्त भी तभी से है वह। उस समय काला और बादामी दो घोड़े थे। जब मकान के बड़े फाटक से घोड़ा गाड़ी निकलती तो आसपास के लोग घोड़ा दोनों घोड़ों को देखकर दांतों कले उंगली दबाते। गुलमोहर अली जरी के काम की वर्दी पहन बड़ी शान से गाड़ी की छत पर बैठ गाड़ी चलाता। कई लोग तो उसकी शान देख उसे सलाम तक किया करते, सलाम अली साहब, सलाम। उन दिनों गुलमोहर अली की स्थिति भी अच्छी थी। अगर किसी को मालिक से अपना काम निकलवाना होता तो गुलमोहर अली को पकड़ना ही काफ़ी होता। तो एक बार एक शिकारी मैना बेचने आया। बस गुलमोहर अली ने उसको तीन सौ रुपये दिलवा दिए। मैना ना तो कुछ बोलना जानती थी और ना ही अच्छी तरह उसके पंख निकले थे। मालिक उस वक्त घोड़ा गाड़ी में बैठने ही वाले थे कि शिकारी ने आकर कहा, हुजूर मैना खरीदेंगे? उस समय मालिक के खास सेवक का नाम था पीरजादा। फालतू आदमी देख पीरजादा ने उसे डांट कर भगा देना चाहा। शिकारी ने कहा, अरे नीलगिरी पहाड़ी की मैना है साहब, आपकी तबीयत हरी कर देगी। पता नहीं मालिक को क्या सूझा, और कोई वक्त होता तो शायद भगा देते उसे, पर उस वक्त शायद उनका मिजाज अच्छा था। उन्होंने मैना को गौर से देखा। क्या कीमत है इसकी? पाँच रुपये। उस समय मालिक के पीछे की ओर दुर्लभ बाबू खड़े थे। मालिक के साथ वह भी बगीचे वाली हवेली में जाया करते थे। उन्होंने मालिक की बात का उत्तर देते हुए कहा, पाँच रुपये? आप भी क्या बात करते हैं हुजूर, पाँच पैसे कीमत भी नहीं है इसकी। ये तो क्या, इसकी चौदह पीढ़ियों में भी मैना पैदा नहीं हुई होगी। बेशक ये शालिक है। शालिक एक एक तरह की छोटी चिड़िया होती है। बस मालिक को गुस्सा आ गया। साला मुझे ठग रहा है, निकल यहाँ से। नहीं नहीं हुजूर, असली मैना है, शालिक नहीं है साहब।
नहीं, ये शालिक पक्षी ही है, इसकी चौदह पीढ़ियाँ शालिक हैं। साला मुझसे ही मैना और शालिक का भेद बता रहा है। मैं कहता हूँ ये निश्चय ही शालिक है। शालिक नहीं हुई तो मैं अपने कान कटवा दूंगा हुजूर। मालिक ने बगीचे जाना स्थगित कर दिया और बोले, बुलाओ मोरी बाबू को बुलाओ। मोरी बाबू चाकदा के रहने वाले हैं, वो ज़रूर मैना और शालिक का भेद बता देंगे। मोहरी बाबू खजांची खाने में काम कर रहे थे। मालिक का संदेशा था। कान में कलम खोसकर दौड़ते से आए। मालिक ने कहा, क्यों मोहरी बाबू, तुम्हारा तो घर चाकदा में है, तुम्हें तो ज़रूर मैना की अच्छी पहचान होगी। जी, पहले तो थी पहचान। देखो ज़रा, ये मैना है कि नहीं? मोहरी बाबू ने आंखों पर से चश्मा हटा माथे पर चढ़ा लिया और अपना चेहरा पक्षी के करीब कर उसे गौर से देखने लगे। बेचारे का काम था हिसाब के खाते बही देखने का, अदायगी रसीद देखकर उसे पक्की बही में लिख लेना, उसके बाद उसे खाते से जमा बकाया अलग अलग लिख कर अलग अलग हिसाब रखना पड़ता था। आज चौबीस साल से अविराम यही काम करते आए हैं। उस व्यक्ति को आज एकाएक मालिक के हुक्म से पक्षी के असली नकली होने की पहचान करनी पड़ेगी। बहुत सोचने समझने के बाद बोले, जी चाकदा में मैंने तो ऐसा पक्षी पहले कभी नहीं देखा, फिर भी लगता तो ये शालिक जैसा है। तो फिर मलिक बाबू के यहाँ ही दे आऊँ हुजूर? उन्होंने डेढ़ सौ कीमत ठहराई थी, पर मैंने ये दुर्लभ मैना उन्हें नहीं दी। दुर्लभ बाबू ने पूछा, कौन मलिक बाबू? कहाँ के मलिक बाबू? जी ग्वाल कोठी वाले मलिक बाबू साहब। ग्वाल टोकी के आ, मलिक बाबू? बात कांटे की तरह चुभी मालिक के कानों में। तो क्या ग्वाल टोली के मलिक लोगों को मुझसे ज़्यादा परख है पक्षियों की? ग्वाल टोली के ये कौन से मलिक हैं दुर्लभ? ये किसकी बात कर रहा है? हजूर, और किसकी बात कर रहा है? नूलो मलिक की बात कर रहा है। उसको आज उसके आजकल बड़े पर निकल आए हैं ना। इतनी देर से गुलमोहर अली घोड़ा गाड़ी की छत पर बैठा था। अब वो नीचे उतर आया और बोला, हजूर ये बिल्कुल असली मैना है। अब दुर्लभ बाबू भी मैना के करीब खिसके, बोले, दिखा तो रे, जरा अच्छी तरह देखूं। शिकारी ने पक्षी का पिंजरा दुर्लभ बाबू की नाक के सामने किया। उस तरफ से दिखा। इस तरफ, उस तरफ, चारों तरफ से अच्छी तरफ जांचने परखने के बाद दुर्लभ बाबू भी बोले, हाँ हुजूर, मुझे भी ये मैना सी ही लगती है। जरा अच्छी तरह देख कर बताओ दुर्लभ, आखिर हमें नूलो मलिक के सामने क्या हार माननी पड़ेगी? मोहरी बाबू भी तब तक बड़े ध्यान से मैना का मुआयना कर रहे थे। <laughs> मुझसे ही गलती हो गई मालिक, ये असली मैना ही है।
सही कह रहे हो ना? हाँ हुजूर, शक की कोई गुंजाइश नहीं है। निसंदेह ये मैना ही है, अब और ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं। कर्ता बाबू यानी कि मालिक ने पूछा, नूरो मलिक ने इसकी क्या कीमत लगाई थी? हुजूर, उन्होंने तो डेढ़ सौ कहा था, पर मैंने दी नहीं। हम्म, अच्छी बात है, मैं तुम्हें तीन सौ दूंगा, लेकिन ये बात नूरो मलिक से जाकर कह कर आना होगा कि मैंने तुमसे वही मैना तीन सौ में ख़रीदी है। हाँ हाँ, यूं ही छोड़ देना ठीक नहीं हुजूर, नूरो मलिक को सुना देना बहुत ज़रूरी है। हाँ, आजकल उसके बहुत पर निकल आए हैं। आखिर वह पक्षी खरीद ही लिया गया। पक्षी के लिए पिंजरा भी खरीदा गया। तीन सौ रुपये में खरीदे गए पक्षी को अगल बगल के दस घरों के लोग देखने आए। पक्षी को देखकर चारों तरफ वाह वाह हो गई, पर आखिर एक दिन चोरी पकड़ी ही गई। वह पक्षी मैना ना होकर शालिक है, ये किसी से भी छुपा नहीं रहा। एक दिन नौकर उसे नहला रहा था कि पंजों पर किया रंग धुल गया और असलियत प्रकट हो गई। आंखों के अगल बगल हल्दी का दाग था। शरीर का काला काला रंग भी ऊपर से किया हुआ था। सारी चालाकी सामने आ गई। सेन परिवार के इसी प्रकार के अनेक किस्से मशहूर हैं। इस वंश के किस्से यानी संसार सेन के वंशधरों के किस्से एक ही कहानी में ख़त्म होने वाले नहीं हैं। इस जिस प्रकार वॉरेन हेस्टिंग्स या फिर उससे भी पहले के अंग्रेजी राज्य के उत्थान पतन का एक इतिहास है, उसी प्रकार सेन वंश के उत्थान पतन का भी एक इतिहास है। अब गुलमोहर अली का काम कम हो गया है। अब बड़े बाबू अपने पिता की तरह रोज़ घूमने नहीं निकलते। रोज़ घूमने जाने लायक ना तो उनका मिजाज ही रहा है और ना ही स्वास्थ्य। गुलमोहर अली खान खा पी कर सो बैठ कर ही अपना समय गुजारता है। अगर कभी मूड आया बड़े बाबू का तो हद से हद महीनों में एक बार गुलमोहर अली को गाड़ी बाहर निकालने का हुक्म होता है। बड़े बाबू का खास सेवक पांचू आकर खबर दे जाता है, गुलमोहर आज बड़े बाबू घूमने जाएंगे। आखिर एक दिन वह बादामी रंग वाला घोड़ा भी मर गया। बड़े मालिक का बहुत ही दुलारा घोड़ा था वह, बेचारा इलाज के अभाव में मर गया। अस्तबल में दाना खाते खाते ही ज़मीन पर लुढ़क गया। बस तभी से गुलमोहर भी टूट सा गया। अचानक अब्दुल सईस ने आकर कहा, चाचा बड़े बाबू नफर को बुला रहे हैं। नफर को बुला रहे हैं? गुलमोहर सोया पड़ा था। खबर सुन झटके से उठ बैठा। नफर को बुलाया है, तुझे ठीक से मालूम भी है ना? हाँ चाचा, खास सेवक कहकर गया है। अब तो सचमुच ही गुलमोहर उठ खड़ा हुआ। नफर को बड़े बाबू ने बुलाया है, अब घोड़े को तैयार करना होगा, अपने लिए जरी वाली पोशाक निकालनी होगी, घोड़े की मालिश वालिश करनी होगी, घोड़े की पूंछ पर इत्र मलना होगा, उसकी पीठ पर काठी चलानी होगी। बेलगड़िया क्या यही है?
खास सेवक नीचे उतरा ही था कि मोहरी बाबू से भेंट हो गई। मोहरी बाबू एक दिन चाकदा से यहाँ आए थे और काम की तलाश में सड़कों पर मारे मारे घुमा करते थे। कई दिनों तो उन्होंने सड़क पर लगे नल से सिर्फ पानी पीकर गुजारे थे। उन दिनों सर्वप्रथम बड़े मालिक ने ही चेतला में धान की मिल बैठाई थी। उनकी देखा देखी ही ग्वाल टोली के नूलो मलिक के के पिता माता मलिक ने भी धान की मिल बैठाने का निश्चय किया। बड़े मालिक के धान की मिल से रात दिन चावल निकलते थे। वही चावल आस पड़ोस के सभी पड़ोसी देशों में भी भेजे जाते थे, जैसे जुआवा, सुमात्रा, फिलिपाइन, मलाया और चीन। सभी चावलखोर देश थे। बड़े मालिक का आदेश था, औसतन मन पर चार आने लाभ रखकर सारा चावल बेच दो। चेतला के गंगा किनारे से ही हज़ारों नावें चावलों से भरकर अलग अलग देशों को जाती थीं। फलस्वरूप घाट के किनारे चाय पकौड़ों की दुकानें खुल गई थीं। मजदूर लोग सुबह जा आते और धान को दीवारों से घिरे मैदान में सूखने को डाल देते। बहुत विशाल मैदान था, इतना विशाल कि इस छोर पर खड़े व्यक्ति को दूसरा छोर दिखाई नहीं पड़ता था। इसके बाद शाम के समय धान को इकट्ठा कर ढकना पड़ता था। अगर ऐसा नहीं किया जाता तो पाला लगने एवं कबूतरों के खा जाने का डर बना रहता था। धान सूख जाने के बाद मशीन में डाला जाता और धड़ाधड़ मशीन चालू हो जाती। मशीन की आवाज़ से मिल की इमारत थरथराती रहती थी। मालिक वहाँ अक्सर आते, पर आते ही एक घंटे के लिए, और इस एक घंटे के समय में ही ऐसा कुछ भी नहीं बचता जो उनकी नज़र से ना गुजरता हो। मोहरी बाबू के ने उस मिल को बैठते भी देखा है और उठते भी देखा है। बड़े मालिक ने अपना समस्त जीवन तो बाग वाली हवेली में आने जाने में ही व्यतीत किया था। केवल ज़िंदगी के आखिरी दिनों में डेढ़ वर्षों के लिए काशीवास किया था और वहाँ से आने के बाद वह अधिक दिन जीवित नहीं रहे थे। आजकल कालिदास बाबू खजांची हैं। चावल की मिल के विषय में वह विशेष कुछ नहीं जानते, लेकिन मोहरी बाबू सब कुछ जानते हैं। वह कालिदास बाबू से कहते, सुनिए खजांची बाबू, आखिर उस शालिक पक्षी का क्या हुआ? रहने दो भाई तुम्हारी शालिक पक्षी की कहानी। मैं हिसाब के जोड़ तोड़ में मरा जा रहा हूँ और तुम्हें शालिक के किस्से की पड़ी है। तुम्हारा क्या, तुम्हें तो बस जमा का हिसाब ही रखना पड़ता है, खर्च तो मुझे ही निपटाना पड़ता है। और फिर सामने से वही हटाकर सामने से वही हटाकर कालिदास बाबू आवाज़ देते, हरिचरण एक गिलास चाय तो दो भाई। मकान के बाहर सड़क है, अब उसने गली का रूप ले लिया है। पहले मुख्य सड़क थी ये, तब लोग बाग गाड़ी घोड़े सभी इसी रास्ते से आते जाते थे। बड़े बाबू की शादी तक भी यही एकमात्र सड़क थी। सड़क छोटी हो गई तो क्या हुआ, अब यहाँ एक चाय की दुकान भी है और कपड़े लत्ते धुलाने की भी दुकान है। जब चाहो बाहर निकलो और चाय ले आओ। कालिदास बाबू ने चाय के गिलास को मुंह से लगाया और फिर बिगड़ते हुए बोले, ये क्या चाय लाया है रे हरिचरण, चाय है या उबला पानी?
मोरी बाबू कहते हैं, बड़े मालिक के ज़माने में हमें चाय खरीद कर नहीं पीनी पड़ती थी खजांची बाबू। कालिदास बाबू उन्हें फिर चुप करवा देते हैं, तुम चुप रहो तो थोड़ी देर, सोना कब सस्ता था, ये किस्सा रहने दो, इस वक्त तो खर्च की बही दो मुझे। फिर कुछ देर बाद पूछते हैं, पिछले महीने बड़े बाबू ने कितने रुपए उठाए हैं, ज़रा देखकर बताओ तो। मोरी बाबू हिसाब देकर थोड़ी देर के लिए चा, चावल मिल गए थे। लौटते वक्त रास्ते में बड़े बाबू के खास सेवक पांचों से भेंट हुई और फिर वह दौड़ते हाफते सीधे खजांची बाबू के पास ही आकर रुका। खजांची बाबू, सर्वनाश हो गया। क्या हुआ? कालिदास बाबू ने खर्च खाते पर से नज़रें हटाकर पूछा। बड़े बाबू ने नफल को याद किया है? फिर नफल को याद किया है? कालिदास बाबू खबर पाकर मानो मुरझा गए। महीने की चौबीस तारीख होने को आई, पावना आदि कुछ भी प्राप्त नहीं हुए अभी तक, तिस पर नफल को याद किया है। मदान खाने की घुमावदार सीढ़ियों के नीचे दरबानों की कोठरी है। पुराने खाते बही वहीं ताक पर यहाँ वहाँ ठुसे पड़े थे। करीब आठ दस पीढ़ियों के जमा खर्च और बकाया हिसाब के खाते बही। कितनी ज़मींदारी थी तथा कितनी धान मिलें थी और अन्य सभी कारोबार के हिसाब किताब के बही खाते इधर उधर संदूकों पर पड़े थे। साल पर साल गुजरते चले जा रहे हैं और उन पर धूल की परतें जमी जा रही हैं। उस कमरे में रहने वाले दरबान सुबह सोकर उठते, फिर दोपहर को सोते और रात को वहाँ बैठकर रामायण पढ़ते। उन लोगों को गुमान भी नहीं था कि कितनी पीढ़ियों के हिसाब किताब के बही खाते वहाँ धूल की तहों में दबे पड़े हैं, जबकि उन्हें तैयार करते समय कितना परिश्रम करना पड़ा होगा। कितना अनमोल धन रहे होंगे ये बही खाते। कई पीढ़ियों के पाप और पुण्य की फसल थे ये बही खाते। ये फसल एक दिन में संचित नहीं हुई थी। सदियों के दिन रात की विलासिता, अनासक्ति, प्रेम, वितृष्णा आदि संचित हैं इनमें। आज इनके बारे में ना तो किसी को पता है और ना ही कोई कल्पना कर सकता है। भविष्य में भी कोई नहीं जान पाएगा इन सब के बारे में। जानता है सिर्फ एक व्यक्ति। माँ जी कहती हैं, कौन? बहू। बहू इस परिवार के बड़े बाबू की पत्नी है। बहू इन सबको बहुत अच्छी तरह समझती जानती है। जब रात बहुत गहरी हो जाती है और सड़कों पर ट्राम बसों की आवाज़ें क्रमशः धीमी होती हुई बिल्कुल बंद हो जाती है, तब भी उन्हें नींद नहीं आती। वह आवाज़ देती, सौरभी जा देखकर आ तो, जगतारण बाबू आ गए या अभी तक बैठे हैं?
जगतारण बाबू बड़े मालिक के ज़माने के व्यक्ति हैं। दिन में अटर्नी के ऑफिस में नौकरी करते हैं। बड़े मालिक भी उन्हें अक्सर याद किया करते थे। उन्हें लेवा लाने के लिए घोड़ा गाड़ी भेज दिया करते थे। जगतारण बाबू नए कपड़े पहन इस कुर, अपने कुर्ते पर इत्र मलकर आते और मसनत के सहारे टिक जाते। पहले तो रोज़ आया करते थे। गुलमोहर अली उन्हें नियम से लाने जाया करता था। गाड़ी सीधी कवली टोला ले जाकर ही रोकता वह। जगतारण बाबू को सजने संवरने में जितनी देर लगती उतनी देर गाड़ी वहीं खड़ी रहती। अब बड़े बाबू के पास ही आते जाते हैं वह। आते ही खबर सुनाते, आज एक मुवक्किल फंस गया। बड़े बाबू तकिए का सहारा ले आराम से बैठ जाते और पूछते, अब कौन सा मुवक्किल फंस गया है भाई मास्टर? जगतारण बाबू हाई कोर्ट एरिया में घूमते फिरते रहते थे, अतः ताज़ा से ताज़ा खबर उन्हें पता रहती थी। मुवक्किल के फंसने से उन्हें हार्दिक खुशी होती थी। जिस दिन कोई भी मुवक्किल नहीं फंसता उस दिन वे बहुत उखड़े उखड़े से रहते थे। पर ज्यों ही कोई मुवक्किल फंसता वे झट आकर यह खबर बड़े बाबू को सुना जाते। भैंस के सींग से बनी पक्षी की चोंच जैसे डिज़ाइन के हत्थे वाले एक छड़ी हमेशा उनके हाथ में रहती थी। आते ही सबसे पहला प्रश्न नहीं पूछते, माँ जननी कैसी हैं बड़े बाबू? अच्छी हैं। खुशी की बात है बड़े बाबू, ऐसी पुण्यात्माओं को कुशलता से ही पृथ्वी का अस्तित्व कायम है, वरना तो जिस तीव्र गति से इस पृथ्वी पर पाप का बोझ बढ़ रहा है। खैर, आज की खबर सुनी आपने? कैसी खबर? आपने सुनी ही नहीं? अरे हाई कोर्ट एरिया में तो इस खबर से भूचाल सा आया हुआ है। आ, माताल मल्लिक का पोता है ना, अजी वो नीलो नूलो मल्लिक का बेटा कार्तिक मल्लिक फंस गया। क्यों? काबुलिया की हुंडी लिख कर दी थी, आज सूद और असली सबकी डिग्री हो गई, अब सिर नहीं उठा सकता बेटा। कलकत्ता में एक न एक कप्तान रोज़ फंस ही जाता और जगतारण बाबू उनकी फहरिस्त बड़े बाबू को बहुत रस लेकर सुनाया करते। पहले वह रोज़ आते थे, पर इधर बड़े बाबू के खून का जोश कुछ ठंडा पड़ गया है। कुछ ना कुछ बीमारी लगी ही रहती है, अतः कभी कभार आ भी जाते हैं तो वैसी बैठक नहीं जमती जैसे पहले जमा करती थी। अकेले जगतारण बाबू बैठक को कब तक जिंदा रख सकते थे। जाते जाते कह जाते, क्या बात है बड़े बाबू, बहुत दिनों से कुछ मौज मजा नहीं हुआ, अब आपने शुक्राचार्य बनने की ठान ली है क्या? बड़े बाबू तकिया छोड़कर उठते और कहते, अरे नहीं, इतने दिनों यह बात ध्यान में ही नहीं रही थी मास्टर, मुझे तो भाई याद दिलाने की आवश्यकता है। तो फिर कल ही हो जाए, इस बहाने विस्की पीने का मौका मिल जाता है, वो भी धीरे धीरे लुप्त होता जा रहा है।
अपने घर लौटने से पहले जगतारण बाबू मर्दान खाने के सामने थोड़ी देर ठहरते। आंगन में तेल का लैंप अब भी टिमटिमाता सा जल रहा था। दरबानों के कमरों के सामने बैठ भूषण सिंह सत्तू खा रहा था। जगतारण बाबू ने उसके पास जाकर कहा, कौन? भूषण? भैया एक बार भीतर खबर भिजवानी है, जरा माँ जननी की चरण रज लेनी है मुझे। भूषण सिंह सीधा माँ जननी तक नहीं पहुँच सकता। वह पैमंत को खबर देता है। पैमंत मदान खाने का नौकर है। वह जनान खाने की सिंधु को खबर देता है। सिंधु माँ जननी से कहती है, मास्टर जी आपकी चरण रज लेने आए हैं माँ। इतना सब होने के बाद जगतारण बाबू पैमंत को साथ लेकर जनान खाने में जाकर सीढ़ी के निचले छोर पर खड़े हो जाते हैं। सिंधु घूंघट निकाले सीढ़ी में खड़ी हो जाती है। उसकी ओर देखकर जगतारण बाबू ऊपर की ओर देखते हुए कहते हैं, माँ जननी, आपका बेटा आपके चरणों की धूल लेने आया है। इधर कुछ दिनों से मैं आ नहीं सका, अतः अपराध क्षमा करें माँ। सिंधु माँ जननी की तरफ से कहती है, लड़के को ज़रा समझाइए मास्टर साहब। जी माँ जननी, मैं तो रोज़ यही काम करता हूँ, मुझे कहना नहीं पड़ेगा। मैं उनसे हमेशा यही कहता रहता हूँ कि ये सब अंट शंट बेकार की चीज़ें खाना पीना कोई अच्छी बात है, समझी ना माँ? पहले से तो बहुत समझदार हो गया है। माँ जननी आप निश्चिंत रहिए, देखिए ना समझाते समझाते मैंने उसे कितना सीधा कर दिया है। फिर सिंधु पूछती, लड़के का मिजाज आज कैसा है? आज तो मिजाज अच्छा ही दिखा माँ जननी, आज तो गीता भी पढ़ाई है मैंने, चतुर्दश अध्याय तक पूरा हो गई, फिर भी थोड़ा समय लगेगा, इतने दिनों की आदतें हैं, चस्का है, छूटता सा छूटेगा। और फिर मैं जब मौजूद हूँ तो आप रत्ती भर चिंता ना करें। अब देखिएगा मेरे हाथ का जस और आपका आशीर्वाद क्या रंग लाता है। फिर सिंधु कहती, मेरा एक ही तो लड़का है, आप ही शुरू से उसके गुरु रहे हैं, आपका भरोसा है मुझे। मुझ पर भरोसा रख आप निश्चिंत रहिए माँ जननी, बस आपकी चरण रज मुझे बराबर मिलती रहे, फिर मैं किसी से नहीं डरता। जरा सी चरण धूली देकर मुझे कृतार्थ करे माँ, तो मैं घर लौट जाऊँ। चांदी की कटोरी में थोड़ी सी चरण रज लाकर सिंधु सामने कर देती है। जगतारण बाबू कटोरी की सारी धूल अपने सर पर लगाकर कटोरी को एक बार जीभ से छुआते हैं। इसके बाद जहाँ खड़े हैं वहीं सीढ़ी पर अपना सर टिकाकर माँ जननी को नमस्कार कर अपने घर चले जाते हैं। ये घटना बहुत दिनों की ही नहीं, बहुत वर्षों पहले की है। बहुत वर्षों से ही माँ जननी की चरण धूलि प्राप्त करने का जगतारण बाबू का सिलसिला चला आ रहा है। ये चरण रज की ही महिमा है जो जगतारण बाबू ने कंबली टोला में अपना मकान बना लिया है, कार खरीद ली है, ऑफिस उसी गाड़ी में जाते हैं। लेकिन बड़े बाबू के पास जब भी आना होता है तब गुलमोहर अली बड़े बाबू की घोड़ा गाड़ी ले जाता है।
पिछली रात को भी आए थे जतारण बाबू, हमेशा की तरह बड़े बाबू के कमरे में बैठे मुवक्किल के फंसने की बात भी की। हमेशा की ही तरह माँ जननी के चरणों की धूल ले सर से लगाकर एवं प्रमाण प्रणाम करके भी गए थे। उस वक्त तक किसी को अंदाज़ा तक नहीं हुआ था कि सुबह सुबह नफर की पुकार होगी। स्वयं नफर ने भी कल्पना नहीं की होगी इस बारे में। खास सेवक पांचू मैदान खाने में पहुंचा ही था कि भूषण सिंह से उसकी टक्कर हो गई। भूषण सिंह बहुत पुराना नौकर है। बड़े मालिक के ज़माने में वह बंदूक लिए पहरा दिया करता था। अब बंदूक नहीं रही, इसलिए वो भी तेज नहीं रहा। अब वो बूढ़ा भी हो गया है। रात भर आटा सर पर रखे जा रहा था भूषण सिंह। जरा सी कमर रह गई, नहीं तो आटा भी गिरता और थाली भी जाती, क्योंकि खास सेवक मुर्गी मछली आदि सब कुछ छूता है। अंधा है क्या, दिखता नहीं? कुछ और कड़वी बात कही जाती तो हाथापाई की नौबत आ जाती। ऐसा कई बार हो भी चुका है। यद्यपि अब भूषण सिंह में वह तेज नहीं रहा, पर गुस्सा बहुत है। गुस्सा आने पर उसे भले बुरे का ज्ञान नहीं रहता। अच्छा, मुझे आंख दिखाता है। उस ज़माने में तो बड़े मालिक तक भूषण सिंह को खिंचाने में कतराते थे। वे हमेशा कहा करते, उसे खिंचाया मत करो तुम लोग, वो असली मैथिल ब्राह्मण है, गुस्सा इसकी नाक पर बैठा रहता है। इसके अलावा सदर गेट पर गुस्सैल व्यक्ति का मौजूद रहना अच्छा ही है। तुम्हारे गुस्से से डरे मेरा ठेंगा, कहकर पांचू ने अंगूठा दिखाया भूषण सिंह को। भूषण सिंह को इतनी जोर का गुस्सा आया कि अगर उसको ज़रा सा उकसाया जाता तो आटे से भरा थाल पांचू के सर पर ही दे मारता। अगर थाली दे मारता तो पांचू की खैर नहीं रहती, वो खून से लथपथ हो वहीं गिर पड़ता और उसके बाद नफर को बुलाना भी संभव नहीं होता। अंधा है क्या, दिखता नहीं? भूषण सिंह ने कहा। तुझे तो मैं बाद में समझूंगा, अभी मुझे टाइम नहीं है। बड़े बाबू ने नफर को बुलवाया है, अगर इतना ज़रूरी काम ना होता ना तो तुझे अभी बता देता। नफर को बुलवाया है? भूषण सिंह जैसा गुस्सैल मैथिल ब्राह्मण भी ये बात सुनकर स्तब्ध रह गया। रसोई घर में सुबह से ही दुनिया भर का काम रहता है। काम तो हर वक्त ही रहता है। रसोई घर के धुएं के जालों और काल, काली हुई चार दीवारी के भीतर जिन लोगों का जीवन व्यतीत होता रहा है उन लोगों को पता भी नहीं चलता कि सूर्य कब उदय हुआ और कब अस्त हुआ। बड़े बाबू को विविध व्यंजनों का शौक है। खजांची बाबू ही बाजार का भी काम करते हैं। बाजार का सारा खर्च उन्हीं के हाथों में है। कालिदास बाबू के बाजार से बाजार में आते ही मछुआरी से लेकर आलू परवल वाले तब सब पुकार उठते हैं, आइए बाबू इधर आइए, आज धलेश्वरी की रोहू मछली लाई हूँ।
बहुत बढ़िया नैनीताल के आलू हैं बाबू, आधा मन ले जाइए। बाजार कर चुकने के बाद कुछ सौदा तो जाता उनके अपने घर और कुछ इस घर में आता। सौदा आते ही भंडारघर की नौकरानियाँ अनाज एवं साग सब्जी को बीनने काटने का काम शुरू कर देती। मालकिन माजी के लिए आलू बड़े बड़े काटने पड़ते हैं। बहू यानी बड़े बाबू की पत्नी के लिए तेल में भूनकर आलू की सब्जी और बड़े बाबू के लिए आलू तलने पड़ते हैं। बड़े बाबू के लिए दाल, रसेदार सब्जी चाहे बने या ना बने, लेकिन तले हुए आलू अवश्य बनने चाहिए। बड़े बाबू जब जीने बैठते हैं तो कहते हैं, पांचू थोड़े आलू और लाने को कह ज़रा। और ख़ास सेवक पांचू रसोई की तरफ दौड़ पड़ता है। रसोई घर भी क्या सामने ही है? मैदान खाने के आगे आके आंगन में एक बहुत बड़ा नीम का पेड़ है। उस नीम गांच को पार कर खिड़की में से रसोई घर का दरवाज़ा दिखता है। पांचू दौड़ता हुआ वहीं पहुंचता है और कुछ दूरी पर ठिठक का आवाज़ लगाता है, शिशु की माँ, बड़े बाबू ने आलू भाजा मंगवाया है, आलू दे दो। उस वक्त मंगला ने चूल्हे पर देगची चढ़ाई थी माँ जननी के शौक की सब्जियां बनाने के लिए। शिशु की माँ से कहकर सरसों पिसवा ली थी। सुबह पर फरमाइश आई थी, सिंधु आकर कह गई थी, इतनी देर हो गई है पर अभी तक सब्जियों का सिलसिला नहीं मिटा। मंगला शिशु की माँ से कहती, शिशु की माँ, खजांची खाने से अभी तक कोई खाना खाने कैसे नहीं आया? सबसे पहले खजांची घर के लोग भोजन करते। एक लाइन में बैठकर रोज़ तीन व्यक्ति जीमते थे। परोसने का काम शिशु की माँ किया करती थी। उसके बाद मलदान खाने में जो लोग दो चार दिनों के लिए आए हुए रहते वे लोग खाते। मिल के मैनेजर बाबू करीब बारह बजे आते, उन्हें भी खाना परोसना पड़ता। जिस प्रकार अलग अलग लोगों को खाना खिलाने का काम था, उसी प्रकार बार बार खाना बनाने का भी काम था। माँ जी और बहुरानी के पसंद का खाना सिंधु थालियों में परोस कर दो तल्ले ले जाती। सबसे अंत में बड़े बाबू खाना खाते। अरे क्या बड़े बाबू नहाने गए? तो खबर आती कि बड़े बाबू तेल मालिश करवा रहे हैं। दाढ़ी बनवाना, तेल मालिश करवाना, बदन दबाना, इतने काम निपटाते निपटाते आखिर देर हो जाना तो स्वाभाविक ही है। इतनी देर मंगला को चौके में इंतज़ार करना पड़ता है। जब तक बड़े बाबू ना खा चुके, मंगला भी नहीं खा सकती। हाँ, भूख अवश्य लगाती होगी, लेकिन भूख लगी है या नहीं ये सोचने तक कि उसे फुर्सत ही कहाँ रहती। शिशु की माँ तैयारी करती रहती और मंगला खाना पकाती रहती। अरे आज नफल कहाँ है, खाना नहीं खाया उसने। शिशु की माँ जवाब देती, मैं तो बाज आई भाई भूतों को बुला बुला कर खिलाने से, जिसको गरज हो वो आए और स्वयं खा ले। अरे जा, जरा देखना, बेचारा खाए बिना रह जाएगा।
कभी कभी तो वो खाना खाने आता ही नहीं था। बुलाने के लिए भेजने पर उसका कहीं पता नहीं लगता था। इस मकान में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को कुछ ना कुछ काम रहता है। खजांची बाबू से लेकर चाकदा के मोहरी बाबू, भूषण सिंह, फूलमणि, सिंधु, माजी, बहुरानी, हरी जमादार सभी सुबह से चरखी की तरह घूमते रहते। लेकिन कौन क्या काम करता है ये हिसाब देना बड़ा मुश्किल काम है। हाँ, व्यस्त सभी रहते थे। सुबह से ही क्यों, एक पहर रात बाकी रहती तभी चूल्हों में आग लग जाती। उस वक्त कोई भी सोकर नहीं उठा होता, लेकिन आंगन के नल के नीचे मंगला नहा चुकी होती उस वक्त। विधवा है बेचारी, उसे तो पूजा पाठ के लिए बस इसी वक्त ज़रा सा समय मिल पाता है। घर भर के लोग खाना खाते, लेकिन इतना खाना बना कौन रहा है ये जानकारी किसी को नहीं है। शिशु की माँ दाल आ, मसाला पीसती पीसती पूछती, दीदी अनबूबाची कब है? यानी कि सौर आषाढ़ की तारीख सात से नौ तक तीन दिन। इस समय ब्राह्मण तथा उच्च वर्ण की जो विधवाएं होती हैं वो व्रत रखती हैं। कौन जाने किसकी अनबुवाची है, कब अनबुवाची है, कब सूर्य ग्रहण है, कब पूर्णिमा है या फिर कब एकादशी है। इन सब का ब्यौरेवार जानकारी रखने की रसोई घर के लोगों को ज़रा भी फुर्सत नहीं है। चार चूल्हे हैं रसोई घर में जो हर वक्त यूं धूं धूं जलते रहते हैं, मानो रावण की चिता जल रही हो। वह चिता जो बुझने का नाम ही नहीं लेती। पता नहीं कब संसार सिंह के ज़माने से यह चिता चल रही है जो कभी ठंडी नहीं होती। एक चूल्हे पर चावल चढ़ाते ही दूसरे पर दाल चढ़ानी पड़ती। दाल चढ़ाते न चढ़ाते तीसरा चूल्हा धधकने लग जाता, उस पर भात चढ़ाने पड़ते। रोज़ एक मन चावलों के भात बनते थे। एक पतीला भात चूल्हे से उतरा नहीं और दूसरा चढ़ाते जाओ। एक किस्म के चावल बनते ही नहीं थे, दस किस्म के चावल बनते थे। यानी उन्नीस इक्कीस का फ़र्क रहता चावल की किस्मों में। बाहर के लोगों के लिए लाल मोटे चावल बनते, बहू और मांझी के लिए महीन सफ़ेद चावल बनते और बड़े बाबू के लिए बासमती चावल बनते। इस प्रकार दाल भी एक प्रकार की नहीं बनती थी। कोई मूंग की खाता, कोई मसूर की खाता, कोई बिना छिलके की उड़द को पसंद करता, कोई खेसारी की दाल पसंद करता। जितने लोग उतनी ही तरह का खाना। खाना खाते खाते मोहरी बाबू बोले, बड़ी की सब्जी देना शिशु की माँ। बड़ी की सब्जी कटोरी में मैंने निकाल कर रख दी है, बस इतनी ही है, ये मत ले जाना, नफर खाएगा। मंगला कहती, लेकिन मोहरी बाबू मांग रहे हैं। वो मांग रहे हैं तो इसका ये मतलब थोड़े ही है अन्य लोग नहीं खाएंगे। तुम्हारी बहस के कारण, ओहो इधर देखो दूध उफन गया, भाई मैं तुमसे बहस करने से रही।
प्रत्येक दिन लोगों की फरमाइशें पूरी करते करते मंगला और शिशु की माँ दोनों थक कर चूर हो जाती। ऊपर से उलाने ये, शिशु की माँ आज दाल में नमक कम है। कोई कहता, आज दलिया में इतनी मिर्च क्यों डाली? सभी शिकायतें रसोई घर के भीतर तक नहीं पहुंचती थीं। कई बार खाना बनाते वक्त अनजाने में ही मंगला का हाथ भी जल जाता। शिशु की माँ पूछती, हाय राम, हाथ पे इतना बड़ा छाला कैसे हो गया दीदी? मंगला को पता ही नहीं रहता। अंत में वो चौंक कर कहती, अरे हाँ, जरा सा चूना और नारियल का तेल लगा दूँ। लेकिन सैन परिवार के रसोई घर में तेल चूना लगाने का अवकाश कहाँ। सुबह सुबह उठकर चूल्हों में आग जलाकर जब खाना बनाना शुरू कर दिया जाता और उसके बाद तो जैसे काम की बाढ़ ही आ जाती और फिर रात के बारह बजे तक मंगला को जैसे सांस लेने तक का समय नहीं मिलता। शिशु की माँ बीच बीच में बाहर की कुछ खबरें सुना देती। दीदी, तुमने सुना जनान खाने की सिंधु ने क्या कांड किया है? उस वक्त मंगला दाल में छौंक लगा रही थी। बात का वक्त नहीं लाड़ो, तू ये बता तूने मसाला पीसा या नहीं? उधर कोयले जल जल कर राख हुए जा रहे हैं। लेकिन शिशु की माँ पर मंगला की बात का कोई असर नहीं होता। वह उसी लहजे में कहती जाती, पेट के लिए अगर नौकरानी बनना पड़े तो इसका मतलब ये तो नहीं कि ज़िंदगी बेच दी। छिनाल का कृत्य देखकर सच कहती हूँ दीदी, घृणा होती है उससे। मंगला तब भी उसकी बातों पर ज़रा भी ध्यान ना देती। वो सिर्फ इतना पूछती, माँ जी की तबीयत ख़राब थी ना, अब कैसी हैं री? आज तो बड़े वैद्य जी आए थे, दरवाजे के सामने उनकी गाड़ी खड़ी थी। ज़रा सा वक्त भी नहीं मिलता कि एक बार जाकर उन्हें देख आऊँ। तुम्हें ये काम करते हुए कितने दिन हुए दीदी? मंगला का काम आज का है? ठीक ठीक याद ही नहीं उसे कि कितने साल हो गए। उस बार जब बड़े मालिक तीर्थ करने काशी गए थे तब मंगला ने पहली बार इस घर में प्रवेश किया था। वो बूढ़ा नीम का पेड़ उस वक्त बच्चा था। उसकी टहनियाँ हाथ ज़रा के ऊंचा करते ही छू सकते थे। इस मकान की नौकरानियों ने कितने ही वर्षों तक इसकी टहनियाँ तोड़कर ही दातून किया था। पेड़ के नीचे की जगह भी कच्ची ही थी उन दिनों। कच्चे आंगन में लौकी की दो लताएं थीं। वे लताएं रसोई घर की छत पर चढ़ गई थीं। पहली बार लौकी भी लगी, लेकिन एक दिन बंदरों ने सभी फूल और कच्ची लौकी खा डाली और लता को तोड़ फोड़ दिया। उन दिनों शिशु की माँ ने यहाँ काम शुरू नहीं किया था और नफ़र बहुत छोटा था। गोरा खूबसूरत चेहरा था उसका। लोग बाग उससे पूछते, हाँ रे, तेरी माँ कौन है, बाप कौन है? उन दिनों मोहरी बाबू खजांची का काम करते थे। वो कहते, ए छोकरे, नाच तो नाच देखें।
कालिदास बाबू सरकारी कार्य से ध्यान हटाकर चेहरा ऊपर उठाते और कहते, ओहो, अब फिर उसे क्यों छेड़ रहे हो? लेकिन नफ़र तब तक नाचना शुरू कर देता है। नाच का मतलब थई थई नाचना। अच्छा, अब ज़रा गाना भी तो गा। कालिदास बाबू मुंह बिगाड़ कर कहते, समझ में नहीं आता काम के वक्त आप उसे गाने के लिए क्यों कहते हैं। लेकिन नफ़र ने नाचना बंद करके गाना शुरू कर दिया था। मैं वृंदावन में बन बन में बंसी बजाऊंगा, मैं वृंदा। अच्छा बेटा, अब तेरा गाना तो बंद कर और ये बता तेरा बाप कौन है, तू किसका बेटा है? सरकार महाशय, उसकी लुढ़कनी देखी है आपने कभी? अच्छा देखिए, ए जरा लुढ़कनी तो खा। नफ़र को ज़्यादा नहीं कहना पड़ता, हुक्म की तामील करने में मानो उसे हार्दिक खुशी होती थी और अंत में सामने पहुंचकर वह हाथ फैला देता, एक पैसा दीजिए ना सरकार बाबू। भाग भाग यहाँ से। पैसा क्यों, क्या करेगा पैसे का? लेमन चूस खाऊंगा। थप, दूर हो, भाग यहाँ से। पहनने को तो चीथड़े नहीं, हाँ लेमन चूस खाएगा, भाग जा। और सचमुच ही मुनीम गुमास्ते उसे वहाँ से भगा देते। उस समय वो बहुत छोटा था। कोई कितना ही बुरा भला कहे, चाहे उसे वहाँ से भगा ही दे, नफ़र को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वह फिर से दरबान लोगों के कमरे में जाकर खड़ा हो जाता। कमरे में भूषण सिंह दंड बैठक कर रहा था और स्वर निकाल रहा था गले से। वह उसे कुछ पल ऐसे देखता और फिर कहता, मैं भी ऐसा कर सकता हूँ, दिखाऊँ, तुम देखोगे? और बिना उत्तर की आशा किए वह नंगा हो जाता और उसी हालत में दंड बैठक शुरू कर देता। वो ठीक से नहीं कर पाता, पर फिर भी किए जाता। फूलमणि की नज़र पड़ जाती तो पूछती, अरे तेरे कपड़े क्या हुए, नंगा क्यों घूम रहा है? पर नफ़र की कमर में भला कपड़े टिकते थे। कोई जबरन पकड़ कर जांघिया वांघिया पहना भी देता तो वह उसी को पहने उस मोहल्ले से उस रास्ते घूमा फिरा करता। करता बाबू यानी बड़े मालिक बड़े मालिक जब कहीं बाहर जाने को निकलते होते, साथ में जगतारण एवं दुलार हरी बाबू भी होते, तब अचानक सामने आ थमकता। बड़े मालिक उसकी हालत देखकर आवाज़ देते, अरे भाई इसे कोई कोई ठीक करो, कोई कपड़े वपड़े पहना दिया करो। एक दिन उसे देखकर जगतारण बाबू ने पूछा, बड़े मालिक ये किसका लड़का है? और दुलारी बाबू कहते, कई दिनों से देख रहा हूँ उनसे, कहाँ से आया है? ए छोकरे, तेरा नाम क्या है? एक पैसा दो ना। जरा सा लड़का अभी से पैसे चाहिए, क्या करेगा पैसों का? उस मोड़ वाली दुकान से लेमन चूस खाऊंगा।
बड़े मालिक की स्थिति उन्नति के चरम पर थी तब। संसार सिंह के पुत्र थे वे। चेतला में धान की मिल चलती थी, पोस्ता के छिलकों का कारोबार था, बेलेघाट में तेल मिल थी। सभी काम बहुत अच्छे चल रहे थे। रुपए की तो मानो बारिश हो रही थी। खजांची खाते में लाखों रुपए जमा किया जाता। मोहरी बाबू के हाथ दुखने लग जाते रुपए का हिसाब किताब लिखते। बकाया कॉपी में अधिक राशि नज़र नहीं आती थी, जबकि जमा खाते में चार पांच अंकों का हिसाब संभालना भारी पड़ता था। मोहरी बाबू को उसे समझाते सुलझाते रात के आठ नौ बज जाते। बड़े मालिक के मुसाहिबों का झुंड भी बड़ा ही होता जा रहा था। बड़े लोग कहते, मालिक आज तो नौका विहार हो जाए, बहुत दिनों से नौका विहार नहीं किया। अच्छी बात है, आज वही किया जाए। कभी बाबू लोग कहते, मालिक बहुत दिनों से अच्छा गाना नहीं सुना है, सुना है मोहर भाई आई हुई है कलकत्ता से। अच्छी बात है भाई, चलो आज तुम्हें गाना ही सुना दिया जाए। कभी मुसाहिबों में से कोई कहता, बड़े मालिक नूलो मलिक ने आज सफ़ेद कबूतरों का जोड़ा खरीदा है। मालिक भी उनकी हर बात में हाँ कहते जाते और कहते, अच्छा तो हम भी खरीदेंगे। यानी मुसाहिबों की इच्छा के अनुसार नौका विहार भी होता, मोहर भाई का गाना भी सुना जाता और सफ़ेद कबूतरों का जोड़ा भी खरीदा जाता। कहने का तात्पर्य ये कि बड़े मालिक के।